नमस्कार, MARKET KA PUNCHNAMA में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सुमित। हफ्ते का पहला कारोबारी सत्र और एक डीप वॉलेटिलिटी के साथ आज आपका स्वागत हुआ इस हफ्ते में, जहां पर भारी पहले बिकवाली, फिर एक एक स्ट्रॉन्ग रिकवरी, फिर तेज बिकवाली, फिर लो लेवल से रिकवरी के साथ इंडेक्स आखिरी में आते आते बंद होता दिखाई पड़ा। लेकिन बिकवाली जो है सेंटिमेंट वाइज वो अभी भी प्रिवेल कर रही है मार्केट्स के अंदर, जहां पर प्रेशर अदानी ग्रुप के तमाम शेयरों में देखने को मिला। अदानी इंटरप्राइजेस तेज़ी में रहा, पोर्ट में रिकवरी रही और साथ साथ इंडिविजुअल स्टॉक्स में, मतलब इस ग्रुप को अगर हटा भी दूं तो भी नंबर्स का इंपैक्ट था। बजाज फाइनेंस में बढ़िया नंबर्स थे, खराब नंबर्स का इंपैक्ट था पतंजलि में लोअर सर्किट लगा। इसके अलावा नंबर्स के चलते यूनाइटेड स्पिरिट्स भी टूटा रहा, लेकिन ठीक है रिकवरी आ गई लास्ट आवर तक आते आते। इसके अलावा I T S तेज़ी में था, बिरला सॉफ्ट, टी सी एस एंड बाकी I T stocks जो थे जो अब तक बहुत बुरे दौर से गुजर रहे थे वहाँ पर बाइंग आई। बैंक्स में आज लोअर लेवल से रिकवरी आई, कोटक महिंद्रा बैंक लीड कर रहा था उसको, लेकिन अदरवाइज आज मतलब बाकी चीज़ों पर शायद आपकी नज़र ना गई हो, लेकिन मेजरली आपका सारा ध्यान अदानी समूह के शेयरों पर ही रहा होगा, तो इसीलिए उनका ही नाम पहले ले लेता हूँ, जिसमें दो तीन में लोअर सर्किट लगे रहे कैश MARKET के स्टॉक्स में। एफ एंड ओ में शॉर्ट कवरिंग रही, लेकिन डाउन साइड बहुत खुलता हुआ दिखाई पड़ा। L I C, S B I ये दो और नाम थे जो एक्सपोजर के चलते बिकवाली में, लेकिन एस बी आई नंबर्स हैं तो उससे ठीक पहले, और एल आई सी भी आ, मतलब लोअर लेवल से रिकवरी के साथ ही बंद हुआ। तो मोर लेस थोड़ा बहुत प्रेशर MARKET में रहा, लेकिन इस प्रेशर के अंदर ठीक है बजट से पहले आप हल्के चल रहे हैं, एटलीस्ट चार परसेंट के आसपास डिक्लाइन पिछले एक साल में ऑलरेडी MARKET देख रहा है। चार पाँच परसेंट करीब मिड कैप और छः परसेंट करीब स्मॉल कैप ऑलरेडी करेक्ट हो चुका है। सो आप ऑलरेडी बहुत हल्के होकर इंडेक्स के अंदर जा रहे हो, तो अगर कोई भी निगेटिव न्यूज़ फ्लो वहाँ से नहीं आया, कोई पॉजिटिव भी नहीं आया, लेकिन कोई निगेटिव न्यूज़ फ्लो नहीं आया, तो बजट के बाद एक अच्छा मूव शायद एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप मार्केट्स में। बाकी स्टॉक स्पेसिफिक MARKET है तो पिक एंड चूज़ करिए, बढ़िया स्टॉक्स को भरिए, वो ज़्यादा बेटर है। सीधे सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करता हूँ, क्योंकि मुझे उम्मीद आज बहुत सवाल आए होंगे और स्पेशली एक ही ग्रुप के ऊपर ही ज़्यादातर सवाल आते हुए दिखाई पड़ेंगे, तो उन्हीं पे ही मैं शुरुआत करता हूँ। ओके सुमित सर, क्या PSU defence stocks long term के लिए रखना चाहिए और IT, FMCG, bank, construction के लिए large cap stocks long term portfolio में किस रेशियो में रखने चाहिए? अ, मिश्रा साहब, ये बहुत बड़ा जवाब है इसका वैसे, लेकिन पीएसयू में आप कोई भी, मतलब PSU defence, PSU oil and gas, PSU banks, PSU कोई भी नाम, आ, में मेरी सीमित जानकारी ये कहती है कि आप उनको रखिए ज़रूर, लेकिन उनमें तेज़ी मिले तो आप थोड़ा पैसा लेकर निकल जाइए, क्योंकि कोई भी तेज़ी को सरकार इस्तेमाल करती है ओएफएस के लिए, जो मैं हमेशा बोलता आ रहा हूँ और वो होता भी आया है। कोई भी ओएफएस आएगा, कोई भी स्टेक सेल ऊपर आ जाएगा, इक्विटी डाइल्यूशन किसी भी तरह का आएगा, जिसके बाद वो शेयर फिर लटक जाएंगे बहुत लंबे टाइम के लिए। एग्जाम्पल तौर पर आईआरसीटीसी, एग्जाम्पल तौर पर गेल, आईओसी, बीपीसीएल, ये सब रहेंगे। डिविडेंड पे ऑफ के लिए अच्छी कंपनी होती है तो डिविडेंड के लिए आप उन्हें रख सकते हैं। डिफेंस ऑलरेडी बहुत बड़ी तेज़ी दिखा चुका है, तो स्केप्टिकली रहिएगा इसमें अब आप।
बहुत ज़्यादा ओवर होने की ज़रूरत नहीं है, ओवरबोर्ड होने की। प्रॉफिट बन रहा है, लेते चलिए, ज़्यादा बेटर है। रही बात आपके जो डाइवर्सिफिकेशन की, तो I T, F M C G, bank, construction, construction में एक ही लार्ज कैप नाम है, वो है एल एन टी, और ऐसी कोई कंपनी नहीं है जिसको आप इस तरह की तवज्जो दे पाएँ। बाकी सब मीडियम टर्म मोमेंटम वाले हैं। बाकी सबको आप अपने रेशियोज़ के अकॉर्डिंग बीस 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 का रेशियो, तीस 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 का रेशियो, वो आपके रेशियो के हिसाब से कि आप कितने पोर्टफोलियो में कितने शेयर भर रहे हैं, कितने सेक्टर भर रहे हैं, उसके हिसाब से आप बांटेंगे, वो आपका निजी कॉल होगा। लेकिन एक रीजनेबल साइज़ जो भी आपको सही लगे वो आपको ज़रूर लेना चाहिए इस स्पेस में। आईटी भी अच्छा है, बैंक्स भी अच्छा है और आई एफ एम सी जी भी अच्छा है। तो तीनों एक रीजनेबल साइज़, और रीजनेबल क्या होगा वो आप ही तय कर सकते हैं, मैं नहीं कर सकता। Okay, you think in Adani stocks for next five years? Shivam sir, मैं बिल्कुल तैयार होके आया था आज कि आज अदानी के समूह पे बहुत कुछ पूछा जाने वाला है। देखिए, मैं जस्टिफाई नहीं कर सकता इस तेज़ी, इस इस बिकवाली को। आ, पहली चीज़ ये इसी प्लेटफॉर्म के किसी भी पुराने वीडियो पे, किसी भी, मैं ये भी नहीं कह रहा किसी एक तारीख के, किसी भी पुराने वीडियो पर आप ये चीज़ ढूंढ सकते हैं, जो आपको पसंद आए, छः महीने पुराना, एक साल पुराना, या उसके आगे पीछे के दो तीन वीडियो देख लीजिएगा, तो आपको ये बात समझ में आ जाएगा। मैंने हमेशा अदानी में एक ही चीज़ बोली है कि ये अपने प्रॉफिट से बियॉन्ड चलते हैं, अपने फंडामेंटल से बियॉन्ड चलते हैं, बियॉन्ड ग्रेविटी चलते हैं। ये वर्ड मैंने हमेशा यूज़ किया था, वो इसीलिए यूज़ किया था कि ये बियॉन्ड ग्रेविटी ही चलते हैं। तो बियॉन्ड ग्रेविटी जो चीज़ चलेगी वो कभी ना कभी ग्रेविटी को मैच कर ही जाएगी, प्रॉफिट को मैच कर ही जाएगा। सर, कोई भी स्टॉक का प्राइस प्रॉफिट को ही फॉलो करेगा, बियॉन्ड प्रॉफिट जाएगा तो भी और बिलो प्रॉफिट जाएगा तो भी, उसे end of the day profit को ही फॉलो करना पड़ेगा। जहां प्रॉफिट नहीं है उसे कभी फॉलो नहीं कर सकता वो। तो बियॉन्ड प्रॉफिट था तो अब नीचे आ गया थोड़ा सा। जो चीज़ आपने रिपोर्ट में सुनी, समझी, देखी, वो सब आपको पता ही होगी, deep in your heart you know everything. उसके बाद आपको उस पेपर पे कंफर्मेशन आ गया उसका। ओवर सेलिंग आ रही है कुछ जगहों पर, कुछ जगहों पे फेयरली वैल्यू हो रहे हैं, कुछ जगहों पे अभी भी शायद बिकवाली बन सकती है, कोई ऐसी बुराई है नहीं और टूटने में। लेकिन तीन स्टॉक को आप ध्यान रख सकते हैं अगर स्पेस में आप जाना चाह रहे हैं तो। पहला अदानी पोर्ट, दूसरा अंबुजा सीमेंट, तीसरा अदानी विल्मर। ये तीन नाम स्पेसिफिकली इसलिए बोले मैंने क्योंकि बाकियों के धंधे में प्रॉफिटेबिलिटी इस तरह की नहीं है जिस तरह की इन तीनों में। वो निफ्टी का स्टॉक है पहला अदानी पोर्ट, दूसरा अंबुजा आज भी सीमेंट बिक ही रहा है, बीट होलसेम और बीट अदानी, सीमेंट उसी तरह बिकती है, सीमेंट में कोई चेंज नहीं आया, पेरेंट ओनरशिप में चेंज हुआ है और ओनरशिप भी बहुत दिन हुई नहीं चेंज हुए हुए, तो उसके धंधे में कोई फ़र्क नहीं पड़ता ओनरशिप के बदलाव से, एटलीस्ट अभी तो नियर टर्म में, आगे हो तो होगा, अभी एटलीस्ट सीमेंट बिक रही है उसी तरह की। देश की दूसरी सबसे बड़ी या तीसरी सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी बनती है एसीसी अंबुजा मिलने के बाद, पचहत्तर मिलियन टन के आसपास की कैपेसिटी हो जाएगी। और ये कैपेसिटी रातों रात नहीं खड़ी होती, समय के साथ खड़ी होती है। और अगर बहुत बीट एंड डाउन, क्योंकि अंबुजा चला भी बहुत है, इसलिए नहीं कि अंबुजा बहुत ऊपर चला है, चार सौ बीस रुपये पे तो कन्वर्जन ही है, तो उसके नीचे मिल रहा है आपको। तो मेरे ख्याल से ये पुल बैक में पार्टिसिपेट करने चाहिए दोनों, अंबुजा भी और अदानी पोर्ट भी। विल्मर क्यों?
विल्मर एक केस में सर, क्योंकि ये आ, वैसे तो अभी भी ओवर प्राइस्ड है, तो ऐसा कुछ नहीं कि अदानी बहुत सस्ता हो गया विल्मर इसलिए कूद पड़ा उसमें, लेकिन जिस बिजनेस में ये है और नंबर्स अभी पेंडिंग है तो नंबर्स को भी देखना पड़ेगा। नंबर्स ख़राब नहीं हुए आ, तो कोई इशू नहीं है। जिस भी कंपनी के नंबर्स में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, सेंटिमेंटल कोई इशू आ रहा है तो ठीक है। बुरा समय बुरा दाम एक साथ तो नहीं आएगा, मतलब बुरा समय और अच्छा दाम एक साथ नहीं आता, तो आपको एक साथ मिलाना ही पड़ेगा अपने, मतलब बैड टाइम्स में ही गुड प्राइस आपको मिलेगा। तो गुड प्राइस में आप या तो फियरफुल हो जाइए या फिर फियरलेस होकर बाय करिए, वो आपकी कॉल है। सो, अगर आपका एपेटाइट अलाउ करता है, आपकी रिस्क टेकिंग एपेटाइट है, आप घबराते नहीं हैं बाजार में, आपको लग रहा है कि नहीं ये ग्रुप टर्न अराउंड करेगा, you have trust on the group and the people around, तो आप गोइंग फॉरवर्ड आराम से जा सकते हैं। एटलीस्ट इन तीन के साथ आप शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि एटलीस्ट यहाँ से आप शॉर्ट मत जाइएगा, इस ग्रुप में शॉर्ट मत जाइएगा। यहाँ से लॉन्ग जाएँ या ना जाएँ वो आपकी चॉइस है, एटलीस्ट यहाँ से आप शॉर्ट मत जाइएगा। ऑलरेडी बहुत करेक्ट है और ज़्यादा शॉर्ट होना रिस्की हो सकता है, तो इसलिए आप एटलीस्ट शॉर्ट मत जाएं। जाएं तो बहुत स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस जाएं, लेकिन लॉन्ग जाएं या ना जाएं वो आपकी चॉइस है। ये पतंजलि में क्या हुआ है, can we average? Nick sir अभी नहीं, क्योंकि अभी नंबर्स बहुत ख़राब हैं। लास्ट क्वार्टर के नंबर मैंने देखे, ये जो क्वार्टर अभी गया है नंबर बहुत वीक है, जितनी उम्मीद नहीं थी मुझे कि इतना ख़राब नंबर दे देंगे ये लोग, और क्यू ऑन क्यू पे नंबर्स ख़राब हैं। जो भी आपको प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ दिख रही है वो इन्वेंट्री की वजह से। सो ऐसे नंबर्स हैं नहीं जो लॉन्ग जाने लायक हों। स्टेबल हो जाने दीजिए, फिर ज़्यादा बेटर कॉल होगी। 880 लेवल है, इसको आप नज़र रखिएगा, वो लेवल बहुत क्रूशियल इनके लिए, आमतौर पर उससे नीचे नहीं जाता है, लेकिन वो लेवल तक अगर सर्किट सर्किट के आसपास आपको मिल जाए वहाँ पर आप एक बार को रिस्क लेकर लॉन्ग कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए एटलीस्ट नहीं, अवॉइड करिए इसको। Okay, what should I do in Adani Wilmar, Adani Power, Yes Bank and Sequent? Sir Yes Bank, Sequent ये तो कभी लॉन्ग लायक थे भी नहीं एटलीस्ट। रही बात अदानी विल्मर पावर में, विल्मर को एक बार को देख सकते हैं लेकिन पावर नहीं। विल्मर में आज किसी ने सुबह 16 करोड़ रुपए के शेयर लिए हैं, आ, वो बाइंग ब्लॉक डील में दिख रहा है, और अभी भी 26-27 करोड़ शेयरों की ब्लॉक मतलब कि लास्ट विंडो खड़ी थी सेलिंग में, तो अज्यूम करता हूँ कि शायद दो दिन में वो एब्जॉर्ब हो जाने चाहिए। तो अगर एक आध दो दिन में ग्रुप में टर्न अराउंड आया या घूमा तो शायद अदानी विल्मर भी तेज़ी से पुल बैक करेगा। तो इसीलिए अगर आप फियरलेस हैं तो एक बार को जा सकते हैं उसमें, लेकिन सप्लाईज इतनी आ कैसे रही हैं ये थोड़ा हैरानगी का फिगर है, जहाँ पर 70% Adani group is owned by promoter, तो इतनी हैवी सेल ऑफ आ कैसे रही है सिस्टम में से। तो या तो शॉर्ट में सिस्टम में बिकवाली हो रही है, कैश में नहीं हो रही, मतलब फ्यूचर में हो रही है, कैश में नहीं हो रही, क्योंकि शेयर तो छूट नहीं सकते इतने, या कोई अलग एंटिटी माल बेच रही है, इसको एब्जॉर्ब किया जा रहा है। सो अभी it's too early to say anything, but ये जिस तरह का चीज़ हुआ है ये पहले नहीं देखने को मिला है, तो इसलिए wait and watch is the better option. But at least again आपके पास हैं तो आप बेचे नहीं अगर लॉस में है तो, और एटलीस्ट नए शॉर्ट ना करें सिस्टम में। Please suggest new buying level Ambuja cement please.
नहीं, suggest new buying, please view on my question, any good new buying अभी करनी चाहिए और बजट को देखने के बाद करनी चाहिए? अल्पेश सर, अगर आपका एपेटाइट है मान लीजिए सौ शेयरों का, से फॉर एग्जांपल, तो आप तीस के साथ यहाँ जा सकते हैं, सत्तर आप बजट के लिए छोड़ सकते हैं। एक थोड़ी क्लैरिटी मिलेगी। जैसे अगर आप मुझे आज पूछें कि कौन सा स्टॉक आप लेने में कंफर्टेबल रहो, मतलब किन में कंफर्टेबल हुआ जा सकता है, तो मुझे यूनाइटेड स्पिरिट्स कंफर्टेबल लगता है। इसलिए नहीं कि वो टूट गया है, बहुत टूट तो गया ही है, प्लस उसके नंबर भी आ चुके हैं, तो उसके साथ जो बुरा होना था वो इस क्वार्टर के लिए तो हो गया, उसके नंबर आ गए, सिचुएशन ख़राब हो गई, पिक्चर क्लियर हो गई। अब जो होगा अगले क्वार्टर में ही होगा ना, तो अगले क्वार्टर में जब तक सिचुएशन यहाँ से तो बेटर ही होगी। डेढ़ सौ रुपया शेयर टूट गया, पिछली बार हज़ार रुपये का हाई दिखाया था उसने नंबर्स के बाद, इस बार नंबर्स का साढ़े सात सौ का लो दिखा दिया, सात सौ बीस का। तो ये सात सौ बीस का लो जो कल था वो मुझे लगता है कि शायद नियर टर्म बॉटम होना चाहिए, तो इसके इर्द गिर्द ही घूमेगा और दो चार दिन में एटलीस्ट ये तीस चालीस रुपये पचास रुपये देकर कंफर्टेबली खड़ा हो जाएगा ऊपर। तो इस तरह की सिचुएशन जिनके साथ बन जाए, जो नंबर्स के बाद रिएक्शन दे दें, जिनमें नंबर्स भी आ गए और रिएक्शन भी दे दिया, तो उनका worst at least for a quarter तो ख़त्म हो ही गया। अब अगले क्वार्टर में जो आएगा तब की तब देखी जाएगी। अंबुजा के केस में ऑलरेडी बीटन डाउन है, अगर नंबर्स नहीं है आए हैं स्पेस के तो नंबर और देख लीजिए। कुछ लोगों का ये तर्क है कि अंबुजा में अगर कॉर्पोरेट गवर्नेंस इशू आता है तो लोग अल्ट्राटेक में शिफ्ट करेंगे। फेयर इनफ, ये भी हो सकता है, इसमें कोई बुराई नहीं है। अल्ट्राटेक तो ऑब्वियसली बात है हमेशा आपके पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए, बेस्ट प्लेयर है। लेकिन स्टिल uh, कितनी ही वर्स्ट सिचुएशन में क्या हो जाएगा, अंबुजा बिक जाएगी। अंबुजा अगर बिक जाएगी तो अल्ट्राटेक ही खरीद लेगा, क्योंकि कैपेसिटी तो ख़त्म नहीं हो रही ना उनकी। एटलीस्ट कैपेसिटी है। एक सीमेंट कंपनी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है उनकी कैपेसिटी, और वो कैपेसिटी है उनके पास जो ऑलरेडी काम कर रही है, सीमेंट बिक रहा है, तो नाम है, ब्रांड है, ओनरशिप में बदलाव हो सकते हैं, तो वो तो बात की बात है। तो थोड़ा टाइम यहाँ घूमेगा, लेकिन at least you can go long. तो अब अब डाउन साइड कितना है इसकी पॉसिबिलिटी क्लियर हो गई कि बहुत नहीं, लेकिन अपसाइड कितना है वो अभी पता नहीं। सो, जैसे वो टीसीएस था कुछ दिन पहले उनतीस सौ रुपये के आसपास की डाउन साइड ऑलमोस्ट लिमिटेड है, लेकिन अपसाइड क्लियर है। तो अब यहाँ से अंबुजा आधा नहीं हो सकता ना, साढ़े तीन सौ रुपये चल रहा है एटलीस्ट। सो विद धंधा लॉस मेकिंग होती जोमेटो जैसी या पेटीएम जैसी तो शायद कहना मुश्किल होता, लेकिन जब लॉस मेकिंग कंपनी जो कि पाँच हज़ार करोड़ रुपए का लॉस दे रही है उसको चालीस हज़ार करोड़ की वैल्यू मिल रही है, तो एटलीस्ट तो प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, कुछ तो वैल्यू इनके लिए बाजार छोड़ेगा ही, पुरानी हिस्ट्री है इनकी। सो, इस बात पर आप बेट कर सकते हो। अब कॉन्ट्रा थॉट्स इसके अंदर ज़रूर है कि नहीं इसमें इशू आ गया है, बहुत भागा हुआ है, टूटना चाहिए, चवालीस का मल्टीपल अभी महंगा है, तो वो तो आप जो देखना चाहोगे वो दिख ही जाएगा आपको। बट अगर आप फियरफुल होकर बाय नहीं करना चाहते हैं तो मत करिए, बैठ के शांति देखिए। लेकिन अगर आप फियरलेस होकर कुछ करना चाहते हैं तो एटलीस्ट शॉर्ट मत करिए, इतनी मैं सलाह ज़रूर दूंगा आपको।
ओके, वरुण बेवरेजेस के केस में एंड देवयानी के केस में, दोनों ही केस में सर अभी वो टाइम नहीं आया कि आप लॉन्ग जाएँ। देवयानी में तो स्पेशली नंबर्स को आप देख लीजिएगा, और वरुण ऑलरेडी बहुत चला हुआ शेयर है, तो मैं पहले भी इस पर टिप्पणी वही कर चुका हूँ और फिर वही टिप्पणी कर रहा हूँ कि अच्छे स्टॉक और अच्छी कंपनी का ज़रा अंतर समझिएगा, उसके हिसाब से कॉल लीजिएगा। ये बहुत बढ़िया चला हुआ स्टॉक है, बहुत सही चलता है स्टॉक वाइज, लेकिन कंपनी का धंधा इस तरह के वैल्यूएशन को सपोर्ट करता है कि नहीं, एक बार उसको ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि जो आज अदानी समूह में देख रहे हैं वो किसी भी हाई वैल्यूएशन वाली कंपनी में हो सकता है। जो आपने ए सी सी, माफ़ कीजिएगा, एशियन पेंट में भी देख लिया, पिडिलाइट में भी देख लिया, साथ साथ पूरा अदानी समूह में देख लिया, यूनाइटेड स्पिरिट्स में देख लिया, एच यू एल में देख लिया, तो ये सब जितने हाई वैल्यूएशन वाले स्टॉक है सबको धोया जा रहा है, इसीलिए क्योंकि उनके नंबर उनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। तो जिनके नंबर सपोर्ट नहीं कर रहे हैं वो कभी ना कभी एडजस्ट करेंगे, वो एडजस्टमेंट हो रहा है MARKET के अंदर। सो उस एडजस्टमेंट के हिसाब से आप इन्हें देख लीजिए, अगर आपको फेयरली वैल्यूड लग रहे हैं तो आप ज़रूर जाइए, लेकिन नहीं लग रहे हैं तो थोड़ा अवॉइड कर लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप नहीं भी लेंगे इनको तो। 500 share of Reliance Industries at दो तेईस सौ दस today, will it be favourable for R I L if Adani group goes down? Anil sir, somebody's loss is somebody's gain, I always accept that, लेकिन आप कोई सीसॉ पे नहीं बैठे हो कि ये गिरेगा तो वो उठेगा। सत्तर हजार करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाने वाला एक ही ग्रुप, एक ही कंपनी है देश में, वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज। इसके बाद जो सेकंड बेस्ट प्रॉफिट कमाने वाली कंपनी है वो भी इससे 50% दूर है। उस प्रॉफिट को मैच करने में उनको कई साल लग जाएँगे। अभी इस प्रॉफिटेबिलिटी को देखकर आप जरूर घुसिए, इसमें कोई इशू नहीं है। आप ये सोच के घुसिए कि ये सबसे बड़ा ग्रुप है, ग्रो करेगा, जरूर जाइए इसमें, लेकिन ये सोच के मत जाइए कि समबडीज फॉल तो he is gaining because of that. ऐसा कुछ नहीं होता सर कि आ, होता भी होगा अगर तो नंबर्स पे नहीं आप उसे प्रूफ कर सकते हैं। सो, आपने चुनाव सही किया है, बस लॉजिक उसकी चुनाव के पीछे का शायद गलत पड़ सकता है, लेकिन आप आराम से इस भाव पर इस क्वांटिटी के साथ बैठे रह सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। बाजार अगर चला यहाँ से, जो आप अगर अज्यूम करते हैं कि MARKET चल गया यहाँ से, मुश्किल से मुश्किल 500 पॉइंट भी निफ्टी चल गया, से फॉर एग्जांपल किसी शॉर्ट कवरिंग में, तो रिलायंस पार्टिसिपेट जरूर करेगा, क्योंकि उसके पार्टिसिपेशन बिना बाजार नहीं चल सकता। तो वो पार्टिसिपेशन में ही आपको गेन आ जाएगा, बट वो लॉजिक को थोड़ा आप समझ सकते हो तो वो अच्छी बात है, लेकिन नंबर्स में एटलीस्ट मैं उसे प्रूव नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी आपका चुनाव बिल्कुल सही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बजाज फिनसर्व, बजाज फाइनेंस पर फाइनेंस तो एटलीस्ट आप जा सकते हैं। फिनसर्व के आज नंबर आए, कॉन कॉल होने दीजिए, कल ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट आएंगी, उसके आप कॉल लीजिएगा। फाइनेंस के नंबर अच्छे हैं, जो अनुमानित भी थे कि आ, इनके क्यू थ्री अपडेट अच्छे थे तो शायद नंबर भी बेटर होता है, और नंबर उन्होंने अच्छे दिए भी हैं, तो बाजार ने आज रिएक्ट भी कर दिया इसीलिए। दे आर क्वालिटीज़ में कोई डाउट नहीं है, but again Bajaj finance Finserv के अलावा बजाज ऑटो को भी ध्यान रखिएगा। अच्छा डिविडेंड पे ऑफ है, चार परसेंट का यील्ड है और अच्छी कंपनी है, इसी ग्रुप की पेरेंट और मेजर होल्डिंग है उनके पास, तो उसको भी आप अवॉइड मत कीजिएगा, अच्छी कंपनी वो भी।
इलेक्ट्रॉनिक मार्ट, इस पे संजय जी मैं वेट एंड वॉच मोड पे हूँ क्योंकि इसके नंबर अवेटेड है। मेरे ख्याल से आठ फरवरी को उसके नंबर आने वाले हैं, तो वो आठ फरवरी के नंबर्स को आप एक बार देख लीजिए, उसके बाद ज़्यादा अच्छी कॉल ले पाएंगे। और अशोक लेलैंड में भी सेल्स के नंबर है और तीस रुपये में आपकी खरीदारी, तो आपको सोचने की क्या ज़रूरत है, आराम से बैठे रहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता उसमें, तो आराम से आप प्लीज़ होल्ड करिएगा। चलिए इतने सवालों को शामिल करूंगा, बहुत सारे लोगों से माफ़ी क्योंकि सवाल बहुत हैं और बहुत बहुत शुक्रिया उन सभी लोगों का जिन्होंने सवाल पूछे। आपसे आपको कल मुलाकात होगी मंगलवार के दिन, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं at the rate Sumit research मेरा ट्विटर हैंडल है, और किसी भी निवेश से पहले अपने वित्तीय सलाहकार की राय ज़रूर ले लें। नमस्कार।